हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। जैसे कि आपको पता है कि हम September महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं और बहुत से टॉपिक्स हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कवर कर भी चुके हैं, लेकिन आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अवार्ड्स और रिकॉग्निशन। मतलब जितने भी अवार्ड्स सेरेमनीज हुई हैं September महीने में, जिन लोगों को अवार्ड्स मिला है, कोई किसी को रिकॉग्नाइज किया गया है, तो सब कुछ डिस्कस करेंगे और हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हो उसमें अवार्ड्स के बारे में पूछ लिया जाता है, बैंकिंग एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम में आपको ये करंट अफेयर जो है पूछा जा सकता है। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक बहुत ही अच्छी तरह से देखना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन, इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर।
और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मई को है, तो 29 मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज़ कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें, उसके बाद जो है वो आप 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं September महीने का जो हमारे पास टॉपिक वाइज करंट अफेयर है और आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है awards एंड रिकग्निशन है, मतलब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट awards को कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को ध्यान से सुनना है। तो पहला क्वेश्चन है, how many Indian startup companies, कितनी स्टार्टअप कंपनीज जो इंडिया से बिलोंग करती हैं उनको एक लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है और वो दूसरा एडिशन है इस लिस्ट का। लिस्ट का नाम है Forbes Asia 100 to watch 2022 list और ये फोर्ब्स एशिया की तरफ से रिलीज की गई है अगस्त 2022 के बिल्कुल लास्ट में। तो इसमें कितनी इंडियन स्टार्टअप कंपनीज हैं, सिंपल वर्ड्स में याद रखोगे कि फोर्ब्स एशिया 100 की जो लिस्ट है उसमें इंडिया के कितने स्टार्टअप शामिल किए गए हैं, 11 स्टार्टअप्स जो हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं। तो आंसर क्या होगा इसका, 4 होगा। और ये वो स्टार्टअप्स हैं जो कि एशिया पैसिफिक वाले एरिया में स्टार्ट किए गए हैं। और इसमें जो 11 स्टार्टअप्स हैं, स्पेशली अगर आप देखोगे उसमें 11 स्टार्टअप्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स से ज़्यादा जुड़े हुए हैं। और अगर आप टॉप स्थान पे देखोगे, मतलब सबसे ज़्यादा स्टार्टअप इस लिस्ट के अंदर कौन सी कंट्री के हैं, तो आंसर आएगा आपके पास सिंगापुर, क्योंकि सिंगापुर के 19 स्टार्टअप्स जो हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं। और दूसरे स्थान पे है फिर हांगकांग, हांगकांग के जो है वो 16 हैं। फिर उसके बाद आता है हमारे पास साउथ कोरिया, साउथ कोरिया के 15 हैं। फिर आता है हमारे पास चाइना, चाइना के जो है वो 13 स्टार्टअप जो है वो इसमें शामिल किए गए हैं। तो आपने याद रखना है सिंगापुर पहले स्थान पे है और इंडिया के स्टार्टअप्स कितने हैं, 11 हैं। अगला आते हैं, as per the list of India's 10 most valued companies by market capitalisation जो कि रिलीज की गई, तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग इंडिया की 10 मोस्ट वैल्यूड कंपनीज में से स्थान जो है वो अदानी ट्रांसमिशन का कौन सा है। तो आपने याद रखना है अदानी ट्रांसमिशन का स्थान इसमें 9th है। लेकिन ऐसी कौन सी कंपनी थी जो टॉप 10 में थी लेकिन अब जो है वो उसकी 11th पोजीशन है, मतलब टॉप 10 से वो बाहर निकल चुकी है। और ये कंपनी हमारे पास कौन सी है, LIC life insurance corporation. तो आंसर हमारे पास क्या होगा, 3 बन रहा है यहाँ पे, तो आंसर यहाँ पे 9th और लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन होगा। तो life insurance corporation of India जो कि बाहर निकल गई है top 10 most valued companies India में मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग।
और अब टेंथ नंबर पे कौन सी कंपनी आ गई है? बजाज फाइनेंस जो है वो कौन से नंबर पे आ गई है? टेंथ में। मतलब अदानी ट्रांसमिशन नाइन्थ नंबर पे है और बजाज फाइनेंस जो है वो टेंथ नंबर पे आंकी गई है। और अगर आप देखोगे यहाँ पे कि अदानी ट्रांसमिशन का जो रैंक है वो भी इम्प्रूव हुआ है आगे से, और अब वो नाइन्थ नंबर पे आ गया, पहले वो टॉप टेन में भी जो है वो नहीं थी उनकी पोजीशन। और रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है वो इस लिस्ट में टॉप करती है, मतलब मोस्ट वैल्यूड कंपनी में अगर स्थान है तो वो रिलायंस का है। सतारह पॉइंट आठ लाख करोड़ रुपए जो है वो उनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और इसमें दूसरा स्थान जो है वो टीसीएस का है। फिर अगर बैंकिंग सेक्टर में देखोगे तीसरा स्थान एचडीएफसी का है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर में सबसे ऊपर कौन सा होगा? एचडीएफसी बैंक होगा। फिर कई और कंपनीज हैं, इन्फोसिस है, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है, आईसीआईसीआई बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, एचडीएफसी लिमिटेड है। तो इस तरह से कंपनीज को आंका गया, लेकिन टॉप रिलायंस है और कौन सी कंपनी बाहर निकल गई है? एलआईसी। उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है जिसको रिसेंटली ग्रीन चैनल सर्टिफाई किया गया है, ग्रीन चैनल सर्टिफिकेट दिया गया है, ग्रीन चैनल सर्टिफिकेशन मिला है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से। और ये कंपनी है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited. तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो ये वॉरशिप मेकर कंपनी है, मतलब वॉरशिप्स बनाती है, और इस कंपनी का नाम है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited. तो इसको ग्रीन चैनल सर्टिफिकेशन दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से। क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने बहुत सी चीज़ें जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के लिए बनाई हैं, साथ ही साथ इन्वायरमेंट को भी ध्यान में रखा है। और इन्होंने रिसेंटली एक पोर्टेबल स्टील ब्रिजेस का निर्माण किया है, स्टील ब्रिजेस का निर्माण किया है जो कि इंडियन आर्मी के अंदर उपयोग किए जाएंगे। तो जो Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited है, ये ओनली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर जो ग्रीन चैनल सर्टिफिकेशन के लिए क्वालिफाई करती है, क्योंकि इन्होंने पोर्टेबल स्टील ब्रिजेस का निर्माण किया था इंडियन आर्मी के लिए। इसके साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है अगर हम स्मार्ट सोल्यूशन चैलेंज या इंक्लूसिव सिटी अवार्ड्स 2022 को ध्यान में रख के इन स्टेटमेंट्स को पढ़ें। और आपने एक बात याद रखनी है कि जो यूनियन मिनिस्टर है हमारे पास हरदीप सिंह पुरी जी, हरदीप सिंह पुरी जी जो कि union minister housing and urban affairs के, उन्होंने ये स्मार्ट सोल्यूशन चैलेंजेस और इंक्लूसिव सिटी अवार्ड जो है वो 2022 पेश किए हैं। और एक बार पढ़ लेते हैं इनको, फिर देख लेते हैं कि कौन कौन सी बात इसमें से सही है, कौन सी गलत है। पहली है Accessible Places, Accessible Design LLP secured first rank in the category of early stage innovation. ये स्टेटमेंट दोस्तों गलत है यहाँ पे, क्योंकि अर्ली स्टेज इनोवेशन कैटेगरी के अंदर जो कंपनी सबसे ऊपर है वो है फिफ्थ सेंस। कौन सी कंपनी है? फिफ्थ सेंस, जो कि ग्लोवेट्रिक्स प्राइवेट लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी है। तो इसका मतलब एक्सेसिबल जो है वो गलत है। यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए? फिफ्थ सेंस होना चाहिए कैटेगरी अर्ली स्टेज इनोवेशन के अंदर। तो ये स्टेटमेंट गलत होगी।
In the category of market ready solutions, इस कैटेगरी के अंदर जो कंपनी आगे आई है वो आई है माउसवेयर कंपनी, जो कि किसकी है, डेक्स्ट्रोवेयर डिवाइसेस लिमिटेड की है, तो उनको विनर अनाउंस किया गया। मार्केट रेडी सॉल्यूशंस के लिए माउसवेयर बिल्कुल सही है। इंप्लीमेंटेड सॉल्यूशंस के लिए एक multi dimensional inclusiveness using advance technologies for education and literacy, और ये कंपनी का नाम है बेलागावी स्मार्ट सिटी लिमिटेड, इनको टॉप प्राइस दिया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं नहीं कहूँगा क्वेश्चन को, लेकिन आपने दूसरा और तीसरे ऑप्शन को एक बार पढ़ लेना है ताकि अगर किसी बात में ऑप्शन में आ जाता है तो आप आंसर कर सकते हैं। तो सी ऑप्शन भी यहाँ पे सही है। तो याद रखना है इंप्लीमेंटेड सॉल्यूशंस के अंदर बेलागावी स्मार्ट सिटी जो एजुकेशन और लिटरेसी के लिए एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके अपना काम करती है उसको टॉप प्राइस दिया गया है। तो आंसर यहाँ पे करेक्ट uh, पूछा है तो ए तो गलत हो गया, इसका मतलब आंसर होगा ओनली बी एंड सी। तो तीसरा आंसर जो है वो यहाँ पे मिलेगा। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। कौन सी पर्सनैलिटी इसमें से नहीं है, नहीं है पूछा गया है, जो कि रमन मैग्सेसे अवार्ड हासिल नहीं करती है, जिसको रमन मैग्सेसे अवार्ड नहीं मिला है, वो हमने ढूंढना है। लेकिन आपने याद रखना है ये सिक्सटी फोर्थ एडिशन था रमन मैग्सेसे अवार्ड का जो 2022 में हुआ है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं। गैरी बैंचगिब, गैरी बैंचगिब इंडोनेशिया से बिलोंग करते हैं, इनको दिया गया है रमन मैग्सेसे अवार्ड। नेक्स्ट है बर्नादेते मैद्रिद, ये फिलीपींस से बिलोंग करते हैं, इनको भी ये अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है सुथियारा चिम, कंबोडिया से, इनको भी ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। और साथ ही साथ एक और हैं जिनका नाम है तदाशी हातोरी, तादाशी हातोरी, ये जापान से बिलोंग करते हैं और इनको भी अवार्ड दिया गया है रमन मैग्सेसे। तो चार पर्सनैलिटीज को अवार्ड मिला है, इसका मतलब पहला आंसर नहीं हो सकता, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, एक ही ऑप्शन आपके पास बचा विनोबा भावे, उनको ये अवार्ड नहीं मिला है 2022 का। और 2022 का जो रमन मैग्सेसे अवार्ड था उसका थीम क्या था? Greatness of spirit, greatness of spirit beyond borders, याद रख सकते हो बियॉन्ड बॉर्डर्स जो है वो इसका थीम है। और रमन मैग्सेसे अवार्ड को स्थापित किया गया था 1957 में और इसको एशिया का नोबेल प्राइज के तौर पे जाना जाता है। और फर्स्ट रमन मैग्सेसे सेरेमनी जो है वो इकतीस अगस्त 1958 को की गई थी। और आप ये भी याद रख सकते हो कि रमन मैग्सेसे नाम जो है वो क्यों पड़ा, क्योंकि तीसरे प्रेसिडेंट जो फिलीपींस के थे उनके नाम से इनका जो अवार्ड का नाम है वो रखा गया था। और विनोबा भावे नाम इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आपको स्टैटिक मिलेगा कि ये one of the first recipient हैं जिनको रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया था 1958 में, क्योंकि पहली सेरेमनी हुई थी 31 अगस्त 1958 को, तो उसमें विनोबा भावे शामिल थे। आप ये भी कह सकते हैं कि ये ऐसे पहले भारतीय हैं जिनको रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर।
In August 2022, A R Rahman, the Oscar award winning musician, was honoured by naming a street after him in Markham. तो ए आर रहमान जी के नाम से एक गली का नाम रख दिया गया है, एक आप कह सकते हो स्ट्रीट का नाम रख दिया है कौन सी जगह पे, और ये रखा है मरखम के अंदर जो कि ओंटारियो में स्थित है। और ओंटारियो में अगर स्थित है दोस्तों तो इसका मतलब हम कौन सी कंट्री की बात कर रहे हैं, कनाडा की। तो आंसर होगा तीन होगा। तो आप कह सकते हो कि लाइक मरखम के जो मेयर हैं या काउंसलर्स हैं उनकी रजामंदी से ये गली का नाम या इस स्ट्रीट का नाम जो है बदल के क्या किया गया है, ए आर रहमान। और आप कह सकते हो कि रहमान नाम जो है वो इसलिए रखा गया है क्योंकि नवंबर 2013 में बहुत से कंसर्ट्स जो हैं वो ए आर रहमान ने वहाँ पे किए थे और उसी के आप कह सकते हो ऑनर में ये नाम जो है वो उनको दिया गया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Name the personality who recently received the Sahitya Puraskar of Loknayak Foundation. और ये इस बार एटीन्थ लोकनायक फाउंडेशन अवार्ड दिया गया है और ये साहित्य पुरस्कार दिया गया है किसकी तरफ से, लोकनायक फाउंडेशन। और ये लोकनायक फाउंडेशन अवार्ड मिला है इस बार तनिकेला बहरैनी को। तो आंसर क्या होगा, चार होगा। एक बहुत ही famous Telugu writer, Telugu writer और एक्टर जिनका नाम क्या है, तनिकेला बहरैनी, और उनको ये साहित्य पुरस्कार दिया गया लोकनायक फाउंडेशन की तरफ से। और ये अवार्ड सेरेमनी कहाँ पे की गई है, आंध्र प्रदेश के अंदर। और लोकनायक फाउंडेशन जो है ये हर साल ये अवार्ड दे रही है पिछले 18 सालों से। ये 2005 में बेसिकली आप कह सकते हो स्टार्ट हुआ था। और ये पॉपुलरली इस अवार्ड को आंध्रा ज्ञानपीठ भी कहा जाता है, आंध्रा ज्ञानपीठ याद रख सकते हो, आंध्रा ज्ञानपीठ। और इस आ, के अंदर जो है वो अवार्ड की जो पूरी राशि है वो दो लाख रुपए की होती है, दो लाख रुपए की। हर साल ये अवार्ड किसी बहुत ही फेमस तेलुगु राइटर को मिलता है या कोई तेलुगु पोएट को मिलता है जिसने पिछले कुछ सालों के अंदर तेलुगु लिटरेचर में अपना बहुत बड़ा योगदान जो है वो दिया हो। तो याद रखना है तानिकेला बहरनी। कौन सी स्टेट को रिसेंटली इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड 2023 का खिताब दिया गया है और वो कौन सी कैटेगरी के अंदर, best destination for culture category के अंदर, और ये अवार्ड दिया है Pacific area travel writers association की तरफ से। और ये मिला है दोस्तों कौन सी स्टेट को, वेस्ट बंगाल को। तो आंसर क्या होगा, एक होगा। और आपने खास तौर से याद रखना है कि इस अवार्ड को प्रेजेंट किया जाएगा world tourism and aviation leader summit, aviation leader summit के अंदर, जो कि कहाँ पे होगी, बर्लिन के अंदर होगी मार्च 2023 में। तो ये अवार्ड मार्च 2023 में वेस्ट बंगाल सरकार को दिया जाएगा। और ये जो पैसिफिक ट्रैवल राइटर एसोसिएशन है ये एक प्रोफेशनल ट्रैवल राइटर ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी शुरुआत 1998 में की गई थी। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि international travel award 2023 best destination for culture का खिताब जो है वो कौन सी गवर्नमेंट को दिया गया है, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को दिया गया है।
September 2022 में करीम मुस्तफ़ा बेंजमा, जो कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, उनको यूईएफए की तरफ से men's player of the year का खिताब दिया गया है 2021-22 में। तो करीम मुस्तफ़ा बेंजमा जो बिलोंग करते हैं वो फ्रांस से बिलोंग करते हैं और उनको men's player of the year का खिताब दिया गया है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से? Union of European Football Association की तरफ से। और इसी तरह से कौन सी वुमेन है जो कि स्पेन से बिलोंग करती हैं, उनको women player of the year का खिताब मिला है और ये है अलेक्सिया प्यूतलस सेगुरा और ये फ्रांस हमारे पास था ही, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? एक होगा। और ये 2021-22 का जो Union of European Football Association award ceremony हुई थी, ये टर्किश फुटबॉल एसोसिएशन की तरफ से ऑर्गेनाइज की गई थी और इसका पूरा का पूरा जो सेरेमनी का आ, काम हुआ था ये इस्तानबुल टर्की के अंदर हुआ था। और ये men's player of the year और women player of the year आपने यहाँ पे याद रखना है। मेंस हैं करीम मुस्तफ़ा और वुमेन प्लेयर हैं अलेक्सिया प्यूतलस। September 2022 में अशगर वजाहत को थर्टी फर्स्ट व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया और इनको ये कौन से प्ले के लिए जो है वो सम्मानित किया गया, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्ले हमारे पास था महाबली, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? चार होगा। तो थर्टी फर्स्ट व्यास सम्मान अवार्ड दिया गया है, रिनाउंड हिंदी राइटर हैं जिनका नाम है असगर वजाहत और इन्होंने एक प्ले लिखा जिसका नाम है महाबली, जो कि किसके ऊपर फोकस्ड है? अकबर और तुलसीदास के ऊपर फोकस है। इसके ऊपर? अकबर और तुलसीदास, जो कि मुगल एम्परर के टाइम पीरियड की बात कर रहा है। और महाबली प्ले के अंदर ये स्पेशली बात करने की कोशिश की गई है कि कौन सबसे ज़्यादा या कौन सच में महाबली था, मतलब अकबर महाबली थे या फिर तुलसीदास महाबली थे। और व्यास सम्मान अवार्ड के बारे में थोड़ा सा याद रखेंगे, एक तो ये थर्टी फर्स्ट नंबर का ये याद रखना है और ये हर साल के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है और ये रिकॉग्नाइज करता है हिंदी लिटरेचर को। मतलब अगर आपका हिंदी लिटरेचर में कोई काम किया हुआ है और आप इंडिया के सिटीज़न हैं, पिछले दस सालों का काम जो है वो देखा जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपको चुना जाएगा फिर इस व्यास सम्मान अवार्ड के लिए। और इसके अंदर चार लाख रुपए का कैश प्राइस जो है वो दिया जाता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंट्री ने एडमिरल सुनील लांबा को रिसेंटली पिंगत जासा गैमिलांग अवार्ड से सम्मानित किया है, जिसको मेरिटोरियस सर्विस मेडल मिलिट्री के क्षेत्र में हम कह सकते हैं, और ये सरकार है सिंगापुर की। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो मेरिटोरियस सर्विस मेडल या इसको आप कह सकते हो पिंगत जासा गैमिलांग अवार्ड जो दिया गया वो सुनील लांबा जी को दिया गया, जो कि former chief of naval staff हैं, former chief of naval staff हैं। और एडमिरल सुनील लांबा जो है वो रिटायर्ड इंडियन नेवल ऑफिसर हैं, जो कि ट्वेंटी थर्ड नंबर के चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं। और इन्होंने एक एक्सरसाइज स्टार्ट करवाई थी सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड के बीच में, जिसको हम किस एक्सरसाइज के नाम से जानते हैं? सिट मैक्स के नाम से, Singapore India Thailand maritime exercise, जो कि 2019 में इन्होंने ही सबसे पहले उस एक्सरसाइज को स्टार्ट करवाया था। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
As per the Fortune India list of India richest for 2022, तो इंडिया रिचेस्ट नाम से एक लिस्ट रिलीज की गई है 2022 की और ये फॉर्चून इंडिया ने रिलीज की है। इसमें टोटल 142 बिलियनियर्स जो हैं वो इंडिया में शामिल किए गए हैं और इनकी टोटल नेटवर्थ जो है एक मिला दी जाए तो कितनी बनेगी, तो इनकी टोटल कलेक्टिव वर्थ जो है वो 832 बिलियन डॉलर है। 832 बिलियन डॉलर अगर आप रुपीस में लगाओगे तो छियासठ पॉइंट छत्तीस ट्रिलियन रुपीस जो हैं वो इनके पास हो जाएंगे। और फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनियर लिस्ट में देखें तो गौतम अदानी जो है वो तीसरे नंबर पे आ चुके हैं। पूरे वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे रिचेस्ट पर्सन जो है वो गौतम अदानी बन चुके हैं और इन्होंने पीछे छोड़ दिया है अमेजॉन के फाउंडर जेफ बेजोस को। जेफ बेजोस को, क्योंकि वो पहले तीसरे नंबर पे थे इस Fortune Forbes real time billionaires list के अंदर। और आपने ये भी याद रखना है वो इंडिया के रिचेस्ट मैन बन चुके हैं। उनकी टोटल नेटवर्थ जो है वो 129 बिलियन डॉलर के आसपास है, 129 बिलियन डॉलर। और रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी जी, उनकी नेटवर्थ जो है वो 94 बिलियन डॉलर है और उनका रैंक इस लिस्ट के अंदर जो फोर्ब्स की लिस्ट है उसके अंदर एट्थ नंबर पे है वो, और एशिया के सेकंड रिचेस्ट पर्सन हैं, सेकंड रिचेस्ट पर्सन है वो एशिया के अंदर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who recently won the Creative Arts Emmy Awards 2024, 74th Emmys आप कह सकते हो, और उनको कौन सी कैटेगरी के अंदर ये अवार्ड दिया गया है? आउटस्टैंडिंग नरेटर कैटेगरी। तो उनको क्रिएटिव आर्ट्स एमी अवार्ड से सम्मानित किया गया आउटस्टैंडिंग नरेटर कैटेगरी में, और वो पर्सनैलिटी है former president of the USA Barack Obama ji. तो याद रखना है former president of United States Barack Obama outstanding narrator award जीत जाते हैं और वो सेवेंटी फोर्थ एमीज के अंदर इसको जीतते हैं। क्यों मिला है उनको ये अवार्ड? उनकी एक नेटफ्लिक्स की सीरीज के लिए, और वो नेटफ्लिक्स की सीरीज का नाम है our great our great national parks, our great national parks, और इसके नीचे कैप्शन थी ए वर्ल्ड ऑफ वंडर। तो ये पांच पार्ट की एक डॉक्यूमेंट्री सीरीज है जिसमें वर्ल्ड के कई नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ के बारे में बताया हुआ है। और डॉक्यूमेंट्री स्पेशली नॉमिनेट की गई है आउटस्टैंडिंग सिनेमेटोग्राफी कैटेगरी के अंदर एक नॉन फिक्शन प्रोग्राम के तहत, और बराक ओबामा इसके अंदर नॉमिनेट होते हैं आउटस्टैंडिंग नरेटर के अंदर, मतलब उन्होंने सब कुछ बोल के इसके अंदर समझाया हुआ है। और बराक ओबामा नॉमिनेट किए गए हैं along with Kareem Abdul Jabbar, David Attenborough और साथ ही साथ और भी कई पर्सनैलिटीज थी जो नरेटर कैटेगरी के अंदर शामिल थी। और ये ऐसे दूसरे दूसरे यूएस के प्रेसिडेंट हैं जिनको एमी अवार्ड से सम्मानित किया गया, क्योंकि इससे पहले जो पर्सन थे वो थे ड्वाइट डी आइसनहोवर, आइसनहोवर जो कि यूएसए के थर्टी फोर्थ प्रेसिडेंट थे, वो भी पहले जो है वो एमी अवार्ड जीत चुके हैं 1956 में। तो दूसरे यूएस के प्रेसिडेंट हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who was recently conferred the title of honorary rank of General of Nepali Army, मतलब सम्मानित के तौर पे या सम्मान के तौर पे जनरल का रैंक मिला है नेपाल की आर्मी के अंदर, और ये दिया है नेपाल की प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी ने काठमांडू के अंदर। किसको ये रैंक जो है वो दिया है? ये मनोज चंद्रशेखर पांडे जी को दिया है। कौन है मनोज चंद्रशेखर पांडे? ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है हमारे करंटली। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को नेपाल की आर्मी के जनरल का सम्मानित तौर पे रैंक जो है वो दिया गया है। और आपने याद रखना है जनरल मनोज पांडे ऐसे फर्स्ट ऑफिसर हैं जो कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर से बिलोंग करते हैं और इंडिया के twenty ninth chief of army staff में शामिल हुए हैं। इनकी अपॉइंटमेंट अप्रैल 2022 में की गई थी। और ये आप कह सकते हो कि 2021 में हमने भी जो है उनके नेपाली आर्मी के जो चीफ थे जनरल प्रभु राम शर्मा जी, प्रभु राम शर्मा जी, उनको हमने इंडिया के अंदर, इंडियन आर्मी के अंदर जनरल का रैंक जो है वो सम्मानित तौर पे दिया था। तो अब उन्होंने हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ये रैंक जो है वो दिया है। तो पहले हमने उनको एक ऑनरेरी रैंक दिया, अब उन्होंने भी जो है वो हमें एक ऑनरेरी रैंक दिया जनरल का। As per the Kantar brands most valuable Indian brand 2022 की अगर लिस्ट देखें तो कौन सी कंपनी इंडिया की मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड लिस्ट में शामिल होती है और टॉप नंबर पे आती है? और आपने याद रखना है ये रैंकिंग जो है वो 2014 में स्टार्ट की गई थी मोस्ट वैल्यूएबल इंडियन ब्रांड्स की। अब तक एक ही कंपनी इसमें टॉप कर रही थी, एच डी एफ सी 2021 तक लगातार टॉप कर रहा था, लेकिन इस बार एच डी एफ सी जो है वो टॉप नहीं करता, इस बार टॉप करता है T C S, Tata consultancy service. तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? तीन होगा। तो ये कंतर ब्रांड्स की एक रिपोर्ट है जिसका नाम है मोस्ट वैल्यूएबल इंडियन ब्रांड्स। इसमें टी सी एस टॉप करता है क्योंकि उसकी टोटल मार्केट वैल्यूएशन जब मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड में उनकी ब्रांड वैल्यू जो है वो 40.5 बिलियन डॉलर है। और इसमें दूसरा स्थान जो है वो किसका आता है? एच डी एफ सी का, जिसकी जो मार्केट वैल्यूएशन जो ब्रांड वैल्यू के अकॉर्डिंग है वो 32.7 बिलियन डॉलर है। तो फर्स्ट पोजीशन हमारे पास किसकी आती है? टी सी एस की। और ये रिपोर्ट रिलीज करता है एक मार्केट डाटा और एनालिटिक्स फर्म जिसका नाम है कंतर। उस बैंक का नाम बताना है जो कि सिक्सटी थर्ड नंबर पे आता है best work places in Asia के अंदर और ओनली बैंक बन जाता है इंडिया में से जो कि ग्रेट प्लेस टू वर्क की इस लिस्ट में शामिल किया गया है। तो ये लिस्ट जो निकाली है जिसमें best work places in Asia शामिल किए गए हैं, ये great place to work organisation ने निकाली और इसमें इंडिया का एक बैंक शामिल है, ओनली एक बैंक है जो इसमें शामिल है और वो कौन सा है? फेडरल बैंक। तो आप कह सकते हो कि इंडिया से एक बैंक जो कि हाई परफॉर्मेंस के बेसिस पे वर्क प्लेसेस के अंदर बहुत ही अच्छा काम करने के लिए, सस्टेनेबल काम करने के लिए जो है वो इसको चुना गया है। और ग्रेट प्लेस टू वर्क के अगर डाटा के अकॉर्डिंग देखें सिर्फ इंडिया में 88 परसेंट एम्प्लॉयज़ 88 परसेंट एम्प्लॉयज़ जो कि best work places in Asia के अंदर काम कर रहे हैं, वो on an average positive response दे रहे हैं और वो खुश हैं अपने काम से। और अगर ग्लोबल लेवल पे इस वर्क फोर्स को देखोगे आप तो 55 परसेंट केवल ऐसे वर्कर्स हैं जो कि पॉजिटिव एक्सपीरियंस शो कर रहे हैं, जो कि पॉजिटिवनेस शो कर रहे हैं, जो कि खुश हैं अपने काम से। तो मतलब आप कह सकते हो कि इंडिया में लोगों को एक अच्छा इन्वायरमेंट मिल रहा है काम करने के लिए, एक अच्छा वर्क प्लेस मिल रहा है काम करने के लिए, क्योंकि 88 परसेंट लोग जो हैं उस जगह पे काम करना पसंद कर रहे हैं। तो एक ही बैंक, फेडरल बैंक, लेकिन ओवरऑल उनका लिस्ट में जो रैंक है वो कौन सा है, sixty third. Name the Padma Shri recipient, उस पद्मश्री पर्सन का नाम बताना है जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और उनको अभी recently Chevalier de la Legion d'Honneur, जिनको हम Knight of the Legion of Honour कहते हैं, फ्रांस का टॉप सिविलियन ऑनर है, उससे सम्मानित किया गया है और इनका नाम है स्वाति पिरामल। तो आंसर क्या होगा, चार होगा। तो Indian scientist and industrialist and Padma Shri recipient doctor Swati Piramal, जो कि वाइस चेयरपर्सन है पिरामल ग्रुप की, उनको सम्मानित किया गया है Chevalier de la Legion d'Honneur, या आप कह सकते हो Knight of the Legion of Honour, जो कि फ्रांस का टॉप सिविलियन ऑनर है। क्यों दिया उनको ये इनाम? उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है बिजनेस में, साइंस में, मेडिसिन में, आर्ट्स में, कल्चर में, या इंडिया और फ्रांस की अच्छे रिश्तों के लिए उन्होंने बहुत योगदान जो है वो निभाया है, क्योंकि उनका बिजनेस जो है वो दोनों तरफ फैला हुआ है। और पद्मश्री अवार्ड जो है वो इनको कौन से ईयर में मिला था? 2012 में, इनका साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में योगदान देने के लिए। और ये लेजन ऑफ ऑनर जो अवार्ड है ये नेपोलियन बोनापार्टे ने स्टार्ट किया था 1802 के अंदर, और ये फ्रेंच रिपब्लिक की तरफ से दिया जाता है उन लोगों को जो कि फ्रांस के लिए सर्विस करते हैं, या आप कह सकते हो फ्रांस के साथ रिश्ते मजबूत करते हैं, लेकिन ये नेशनलिटी नहीं देखता कि कौन सी कंट्री से वो बंदा बिलोंग करता है। और प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस जो है वो ग्रैंड मास्टर हैं Order of the Legion of Honour के, मतलब वो जो है वो लेजन ऑफ द ऑनर से सम्मानित करते हैं जो भी पर्सनैलिटीज में चुनी जाती है। तो स्वाति पिरामल को ये अवार्ड दिया गया है। How many startups was recently presented Inspire Awards Manak? तो कितने स्टार्टअप्स को रिसेंटली इंस्पायर अवार्ड मानक से सम्मानित किया गया है? इंस्पायर का मतलब है innovation in science pursuit and for inspired research, मतलब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में वो स्टार्टअप्स जो अपने नए आइडियाज लेके आए हैं तो उनको ये अवार्ड जनरली दिया गया है। और उसमें फिर ये सरकार जो है हमारी वो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है, पैसा प्रोवाइड करती है ताकि वो अपने आइडियाज़ को आगे बढ़ा सकें। तो 60 स्टार्टअप्स को इंस्पायर अवार्ड दिए गए हैं और स्टार्ट स्टार्टअप जो हैं वो तिरपन हजार स्टूडेंट से जुड़े हुए हैं। मतलब आप कह सकते हो कि इन तिरपन हजार स्टूडेंट्स को जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी। और ये इंस्पायर अवार्ड्स को department of science and technology ने स्टार्ट किया था।
और डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी कहते हैं कि 2020-21 में इन इंस्पायर अवार्ड्स मानक की तरफ से जो भी कंपटीशन हुए हैं उसमें 6.53 लाख, मतलब लगभग साढ़े छः लाख आइडियाज़ और इनोवेशन सामने आए हैं जो कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करते हैं। इससे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में इनोवेशन बढ़ेगी। तो 60 जो है वो स्टार्टअप चुने गए हैं इंस्पायर अवार्ड्स के लिए। Forbes real time billionaires list को अगर ध्यान से देखें, जो कि 16 सितंबर को आ, का डाटा अगर हम उसमें से उठाते हैं, 16 सितंबर की लाइव रैंकिंग अगर उठाते हैं, क्योंकि रियल टाइम रैंकिंग है, ये चेंज हो सकती है। गौतम अदानी जो है वो दूसरे ऐसे रिचेस्ट पर्सन बन गए पूरे वर्ल्ड में, दूसरे रिचेस्ट पर्सन पूरे वर्ल्ड में, और उन्होंने किसको पीछे छोड़ दिया है? और एलन मस्क तो आपको पता है कि इस लिस्ट के अंदर टॉप पे हैं, और उन्होंने पीछे छोड़ दिया है बर्नार्ड अर्नोल्ट को। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। बर्नार्ड अर्नोल्ट जो कि लुई वितो के चेयरमैन भी हैं और साथ में सीईओ भी हैं, तो उनको पीछे छोड़ दिया है। अब वो जो है वो तीसरे नंबर पे आ चुके हैं बर्नार्ड अर्नोल्ट, अब दूसरे नंबर पे आ चुके हैं गौतम अदानी। पहले गौतम अदानी तीसरे नंबर पे थे। और ये फर्स्ट एशियन हैं जो कि टॉप थ्री लिस्ट में पहुंचे हैं पूरे वर्ल्ड की बिलियनियर लिस्ट के अंदर। और गौतम अदानी और उसकी फैमिली की जो नेटवर्थ है वो लगभग 155 बिलियन डॉलर जो है वो आंकी गई है, जो कि रियल टाइम बिलियनियर्स लिस्ट के अंदर उनका रैंक है। और गौतम अदानी की जो नेटवर्थ है वो लगभग 5.2 बिलियन डॉलर बढ़ चुकी है, मतलब 3.50% के लगभग जो है वो उनका इंक्रीज हुआ है। और और कोई इंडियन अगर 10 रिचेस्ट लिस्ट में अगर हम देखें तो वो मुकेश अंबानी है। मुकेश अंबानी जो है वो एट्थ नंबर पे है पूरे वर्ल्ड की रिचेस्ट लिस्ट के अंदर। उनकी टोटल नेटवर्थ जो है वो 93 बिलियन डॉलर के आसपास है। और टॉप स्थान आपको पता ही है, टेस्ला के चेयरमैन एलन मस्क वो टॉप में हैं, उनकी जो टोटल नेटवर्थ है 273 बिलियन डॉलर के आसपास है। कौन से पॉइंट्स इनकरेक्ट हैं अगर हम Bill and Melinda Gates Foundation के गोलकीपर्स ग्लोबल गोल अवार्ड्स को देखें जो कि सितंबर 2022 में दिए गए हैं। तो ये अवार्ड जो हैं वो अलग अलग कैटेगरी में दिए गए हैं, जैसे कि ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड, आगे देख सकते हो कैंपेन अवार्ड, फिर है चेंज मेकर अवार्ड, फिर है प्रोग्रेस अवार्ड। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें हमारे लिए है प्रोग्रेस अवार्ड। तो एक बार पढ़ लेते हैं कि ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2022 से अगर हम देखें सम्मानित किया गया है तो वो उर्सुला वॉन डेर लेयन को किया गया है, जो कि जर्मनी से बिलोंग करते हैं। और आपने ये याद रखना है कि ये award specially Bill and Melinda Gates Foundation की तरफ से दिया गया है। नेक्स्ट है वेनेसा नकाते, जो कि युगांडा से बिलोंग करती हैं, उनको कैंपेन अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है और ये अवार्ड दिया है मलाला यूसुफजाई ने।
नेक्स्ट है जहारा जोया, जो कि अफगानिस्तान से बिलोंग करती हैं, उनको चेंज मेकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है और ये अवार्ड एंजेलिना जॉली की तरफ से दिया गया है। तो पहले तीन पॉइंट जो है वो बिल्कुल सही हैं। चौथा है डॉक्टर राधिका बत्रा, उनको प्रोग्रेस अवार्ड दिया गया है 2022 का और ये लिली सिंह ने इनको अवार्ड से सम्मानित किया। लेकिन दोस्तों ये सारी स्टेटमेंट सही है, ये बांग्लादेश से नहीं बिलोंग करती, ये इंडिया से बिलोंग करती हैं राधिका बत्रा। तो इसलिए मैंने पहले ही कहा था आपको कि फोर्थ जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और यही स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो आपको क्वेश्चन भी अगर आएगा तो यहाँ से पूछे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, डॉक्टर राधिका बत्रा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन से इनिशिएटिव के लिए इंडिया को रिसेंटली 2022 का United Nation Interagency Task Force award और WHO special programme on primary health care award से सम्मानित किया गया under the national health mission. मतलब इंडिया ने उस मिशन को बहुत ही अच्छे से चलाया, इसलिए WHO special programme on primary health care award जो है उनको दिया गया। और वो है इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव। मतलब इंडिया ने हाइपरटेंशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही अच्छा काम किया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इनको सम्मानित किया है अपने एक अवार्ड से और वो है WHO special programme on primary health care award. और आपने याद रखना है ये इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव जो है वो ministry of health and family welfare की तरफ से स्टार्ट किया गया। योगदान था WHO India का, स्टेट गवर्नमेंट का इसमें योगदान था और specially Indian council of medical research का योगदान रहा। तो हाइपरटेंशन को इंडिया लोगों में कम करने में जो है वो सक्सेसफुल रहा है, इसलिए उनको ये अवार्ड दिया गया। कौन सी स्टेटमेंट इसमें से सही है? अगर आईआईएफएल की wealth Hurun India rich list 2022 देखें, सितंबर 2022 के अंदर जो रिलीज की गई है, तो एक बार पढ़ लेते हैं इन स्टेटमेंट्स को। फाल्गुनी नायर जो है वो इंडिया की सेल्फ मेड रिचेस्ट वुमेन है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फाल्गुनी नायर आपको पता है एक बहुत ही फेमस ब्रांड है हमारे पास नायका, उसको स्टार्ट किया फाल्गुनी नायर ने, उनकी सीईओ हैं आजकल। वो इंडिया की रिचेस्ट सेल्फ मेड वुमेन है और उन्होंने self made women richest list के अंदर पीछे छोड़ दिया है किसको? किरण मजूमदार शाह को। किरण मजूमदार शाह जो है बायोकॉन की हेड हैं, चीफ है उनकी, तो उन्होंने पीछे छोड़ दिया है। और फाल्गुनी नायर वैसे भी आप याद रखोगे इंडिया की रिचेस्ट वुमेन है, सेल्फ मेड रिचेस्ट वुमेन में तो आता ही है उनका स्थान, अदरवाइज रिचेस्ट वुमेन में भी उनका स्थान पहला है। और उन्होंने रेखा झुनझुनवाला को पीछे छोड़ दिया, रेखा झुनझुनवाला का स्थान जो है वो दूसरे नंबर पर है, जो रेयर एंटरप्राइजेस की हेड है। नेक्स्ट है गौतम अदानी और फैमिली जो है वो टॉप करते हैं IIFL wealth Hurun India rich list 2022 में, बिल्कुल सही है। और दूसरा स्थान इसमें किसका आएगा? मुकेश अंबानी एंड फैमिली का, क्योंकि गौतम अदानी एंड फैमिली की जो नेटवर्थ इसमें आंकी गई है वो दस लाख चौरानवे हज़ार करोड़ आंकी गई है। मुकेश अंबानी की जो नेटवर्थ आंकी गई है वो सात लाख चौरानवे हज़ार करोड़ के आसपास आंकी गई है। तो इसका मतलब ये भी बात जो है बिल्कुल सही है।
बायोलॉजिकल ई की महिमा दातला जो है वो रिचेस्ट वुमेन है तेलंगाना की और साथ ही साथ आंध्र प्रदेश की भी। तो याद रखना है महिमा दातला और फैमिली जो कि प्रमोटर हैं बायोलॉजिकल ई लिमिटेड की, वो रिचेस्ट वुमेन आई हैं तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की। उनकी टोटल नेटवर्थ सामने आई है 8700 करोड़ और उनका पूरे अगर आप रैंकिंग देखोगे तो उसमें रैंक जो है वो टेंथ नंबर पे आती हैं। तो ये भी बात बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ the above, क्योंकि सारी की सारी स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। उस एयरपोर्ट का नाम बताना है जिसको recently airport service quality award 2022 से सम्मानित किया गया। एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। तो आंसर क्या होगा? चार होगा। और ये specially Asia Pacific region category में उनको सम्मानित किया गया है। और अवार्ड को अगर हम देखें, कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को दिया गया, उसके पीछे कारण था उनका एक मिशन जिसका नाम था mission safeguarding. Mission safeguarding जो कि इन्होंने कोविड के दौरान चलाया ताकि पैसेंजर्स को कोई भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो कोविड के दौरान और हर तरह की प्रॉब्लम उनकी सॉल्व की जा सके। और ये अवार्ड को रिसीव किया है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट के जो चेयरमैन हैं Pinarayi Vijayan ji. How many national service scheme awards, कितने एनएसएस अवार्ड जो हैं वो 2020-21 में प्रेजेंट किए गए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, द्रौपदी मुर्मू जी की तरफ से, राष्ट्रपति भवन दिल्ली के अंदर। और टोटल कितने एनएनएस अवार्ड दिए गए हैं? एनएसएस अवार्ड दिए गए हैं टोटल 42। तो आंसर क्या होगा? चार होगा। और टोटल 42 अवार्ड से सम्मानित किया गया है दो यूनिवर्सिटीज़ को, 10 नेशनल सर्विस स्कीम यूनिट्स को, एनएसएस यूनिट्स को और उनके प्रोग्राम ऑफिसर्स को, और 30 आप कह सकते हो कि एनएसएस वॉलंटियर्स को भी जो है वो इसमें सम्मानित किया गया है। तो आप कह सकते हो टोटल अवार्ड्स हमारे पास कितने हो जाते हैं? 42। और एनएसएस अवार्ड जो है वो हर साल दिए जाते हैं। ये डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर्स की तरफ से दिए जाते हैं, मतलब ministry of youth affair and sports की तरफ से दिए जाते हैं, जिन्होंने बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूशन किया हो अपनी तरफ से कम्युनिटी की सर्विस के लिए, ताकि हम नेशनल सर्विस स्कीम को जो है वो आगे बढ़ा सकें और एनएसएस को इंडिया के अंदर और ज़्यादा आगे लेके जा सकें। तो 42 एनएसएस अवार्ड जो हैं वो दिए गए हैं। Which state was recently awarded the Ayushman Utkrishtata Award 2022? Ayushman Utkrishtata Award 2022 से किसको सम्मानित किया गया है, जो कि आयुष्मान भारत स्कीम को बहुत ही अच्छे से चलाने के लिए दिया गया है। आयुष्मान भारत स्कीम आपको पता है कि 5 लाख रुपए हर साल दिए जाते हैं हर फैमिली को, ताकि वो किसी भी बीमारी का इलाज जो है वो करवा सकें। और ये स्टेट है उत्तर प्रदेश, बहुत ही अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ उन्होंने लोगों को प्रोवाइड की हैं। लगभग 28,728 के आसपास इन्होंने हेल्थ फैसिलिटीज़ लोगों को प्रोवाइड की हैं। और ये नेशनल हेल्थ फैसिलिटी रजिस्टर के अंदर उन्होंने अपना नाम दर्ज करवाया और यूपी जो है वो पहली स्टेट ऐसी बन गया जिसने सबसे ज़्यादा हेल्थ फैसिलिटीज़ लोगों को प्रोवाइड कराई। दूसरा स्थान इसमें कर्नाटका का है और तीसरा स्थान जो है वो आंध्र प्रदेश का है, चौथा महाराष्ट्र का है और पांचवा इसमें बिहार का है। लेकिन आपने पहले दो याद रखने, उत्तर प्रदेश पहले पे है और दूसरे स्थान पे कौन सी स्टेट है? दूसरे स्थान पे हमारे पास है कर्नाटका।
उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिसको first Queen Elizabeth two women of the year award दिया गया एशियन अचीवर अवार्ड 2022 के अंदर। और ये पर्सन हमारे पास हैं सुएला ब्रेवरमैन, आपने नाम ज़रूर सुना होगा। ये फॉर्मर यूके की होम सेक्रेटरी थी और ये इंडियन ओरिजिन है। ये बहुत ही खास बात है कि Indian origin UK home secretary रह चुकी हैं सुएला ब्रेवरमैन, क्योंकि इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था। और इनको first Queen Elizabeth two women of the year award Asian achiever award में सम्मानित किया गया, जो कि सेरेमनी कहाँ पे हुई है? लंदन, इंग्लैंड में। और ये ब्रिटिश पॉलिटिशियन हैं, बैरिस्टर रह चुकी हैं और साथ ही साथ इनको यूके का होम सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया था स्टार्टिंग में 6 सितंबर में, जब आप कह सकते हो कि लिज ट्रॉस को या एलिजाबेथ ट्रॉस को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था यूके का। लेकिन अब तो वो लाइक रिज़ाइन कर चुकी हैं, अब तो ऋषि सुनक जो हैं वो आज जो है वो ओथ ले लेंगे, तो मतलब अब जो है वो ये होम सेक्रेटरी नहीं है। तो देखा जाएगा कि कौन सा पद जो है वो इनको अब दिया जाएगा। लेकिन एशियन अचीवर अवार्ड 2022 जो है वो ट्वेंटियथ एडिशन है एशियन अचीवर अवार्ड्स का, और इसमें कई लोगों को रिकॉग्नाइज किया जाता है उनकी अचीवमेंट्स के लिए जो कि उन्होंने ब्रिटेन के अंदर रह के अपनी कम्युनिटी को, खास करके एशियन कम्युनिटी को आगे बढ़ाने के लिए काम किया हो। तो सुएला ब्रेवरमैन। कौन से पॉइंट्स इसमें से करेक्ट है? अगर लता मंगेशकर अवार्ड्स हम देखें जो कि सितंबर 2022 में दिए गए हैं, तो बहुत ही फेमस प्लेबैक सिंगर्स इसमें कुमार शानू जी का नाम है, शैलेंद्र सिंह जी का नाम है। तो अलग अलग साल के लिए इनको सम्मानित किया गया। तो एक बार पढ़ लेते हैं कि कोई स्टेटमेंट गलत है या फिर सारी की सारी ही हमारे पास स्टेटमेंट सही है। और आपने याद रखना है ये प्रेस्टिजियस अवार्ड दिए जाते हैं birth anniversary of Lata Mangeshkar के दिन, मतलब 28 सितंबर को ये अवार्ड जो है वो दिए जाते हैं, क्योंकि ये अवार्ड जो हैं वो लता मंगेशकर जी को डेडिकेट किए गए हैं और स्पेशली ये मध्य प्रदेश की सरकार की तरफ से दिया जाता है, इंदौर में इन अवार्ड्स को दिया जाता है। तो पढ़ लेते हैं, प्लेबैक सिंगर शैलेंद्र सिंह जी को ऑनर किया गया है लता मंगेशकर अवार्ड 2019 के लिए, 2019 के लिए, क्योंकि उनकी अपनी अलग आवाज़ थी जो कि उन्होंने 1970 से लेकर 80 के बीच में जो है वो बहुत से गानों में दी है। तो इसका मतलब ये बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। दो लोग Indian film music composers Anand और मिलिंद श्रीवास्तव जी, उनको लता मंगेशकर अवार्ड से सम्मानित किया गया 2020 के लिए और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा गाने जो हैं, बहुत ही ज़्यादा फिल्मों में कई गाने जो है वो उन्होंने कंपोज किए हैं, लगभग 200 फिल्मों में उन्हें गाने जो है वो कंपोज किए हैं, बनाए हैं उन्होंने। तो इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, 2020 के लिए इनको दिया गया। कुमार शानू जी जो कि लता मंगेशकर अवार्ड हासिल करते हैं 2021 के लिए, तो उनकी बहुत ही प्यारी आवाज़ के लिए उनको ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। 1990s में उन्होंने बहुत ही बेहतरीन गानों को अपनी आवाज़ दी, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा? ऑल वन टू थ्री, सारी की सारी स्टेटमेंट सही है। तो याद क्या रखना है कि 2019 के लिए किसको दिया गया अवार्ड, 2020 के लिए किसको दिया गया और 2021 के लिए किसको मिला है।
IFL Wealth Huron India 40 under self made rich list 2022, 40 से कम कम जो आजू के लोग हैं और वो बहुत ही अच्छे मुकाम पे पहुंच चुके हैं, उस लिस्ट को जारी किया है आईएफएल की तरफ से। और ये सितंबर 2022 की लिस्ट के अंदर कौन से पर्सन जो कि को फाउंडर हैं ज़ेरोधा के, वो टॉप आते हैं इस लिस्ट के अंदर, और भविष्य अग्रवाल जो सीईओ हैं कौन सी कंपनी के, वो सेकंड प्लेस पे आते हैं इस लिस्ट में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना है आपने कि ज़ेरोधा के को फाउंडर निखिल कामत, निखिल कामत जो कि को फाउंडर हैं ज़ेरोधा के, वो टॉप करते हैं इस लिस्ट के अंदर और उनकी नेटवर्थ है लगभग सतारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए। और भविष्य अग्रवाल जो कि सीईओ हैं ओला इलेक्ट्रिक और ओला कैब्स के, तो आंसर यहाँ पे चार बनेगा, तो वो दूसरे स्थान पे हैं और उनकी टोटल नेटवर्थ जो है वो ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़ आंकी गई है। और आपने ये भी याद रखना है कि इसके अंदर सबसे अच्छे स्थान भी आंके गए हैं जो कि यंग बिजनेसमैन जो है वो चूज करते हैं अपनी वेल्थ को बढ़ाने के लिए, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, और उसमें टॉप स्थान हासिल किया है बेंगलुरु ने, और दूसरा स्थान न्यू दिल्ली ने हासिल किया है, और तीसरा स्थान जो है वो मुंबई ने हासिल किया है। किसको रिसेंटली चेंज मेकर अवार्ड से सम्मानित किया गया United Nation Sustainable Development Goals Action Award के अंदर? एक्शन अवार्ड के अंदर ये है यूनाइटेड नेशन एसडीजी अवार्ड, और इसमें सृष्टि बख्शी, सृष्टि बख्शी जो है उनको चेंज मेकर का अवार्ड जो है वो दिया गया है। तो ये सेरेमनी जर्मनी के अंदर हुई थी जिसके अंदर इनको सम्मानित किया गया, और सृष्टि बख्शी की एफर्ट्स हैं जिसके लिए उनको सम्मानित किया गया क्योंकि उन्होंने अवेयरनेस क्रिएट की है कि जेंडर बेस्ड वायलेंस नहीं होनी चाहिए और जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी जो है वो नहीं होनी चाहिए। और United Nation SDG action award ceremony जो हुई है वो सेलिब्रेट करता है स्पेशली लोगों के इनिशिएटिव्स को जो उन्होंने स्टार्ट किए, इवन अपने दम पे उन्होंने कोई इनिशिएटिव स्टार्ट किया और लोगों को बताया कि एक आदमी के चेंज करने से जो है वो पूरी की पूरी चीज़ें जो है वो चेंज हो सकती हैं। तो एक एक आदमी अगर चेंज होगा तो हम पूरी फोर्स लगा के पूरे सिस्टम को जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो सृष्टि बख्शी के इन्हीं एफर्ट्स के कारण उनको चेंज मेकर अवार्ड जो है वो दिया गया है। लास्ट क्वेश्चन है, नेम दी पर्सनैलिटी, उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है और ओनली इंडियन है जो Time hundred next emerging leader list में शामिल हुए हैं। Time hundred next emerging leader list में शामिल हुए हैं, सितंबर 2022 में इसको रिलीज किया गया और ये हैं आकाश अंबानी, मुकेश अंबानी जी के बेटे और साथ ही साथ रिलायंस जियो के चेयरमैन भी हैं। तो ये ओनली इंडियन है जो Time hundred next emerging leader list में शामिल हुए हैं। और आपने याद रखना है टाइम मैगजीन जो है वो इसको हर साल पब्लिश करता है टाइम हंड्रेड नेक्स्ट के नाम से, और इसमें हंड्रेड राइजिंग स्टार्स जो हैं वो शामिल किए जाते हैं पूरे वर्ल्ड में से। और टाइम हंड्रेड नेक्स्ट लिस्ट जो है वो उसमें मेडिकल प्रोफेशनल्स को भी लिया जाता है, उसमें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को लिया जाता है, मूवमेंट लीडर्स को, हाई प्रोफाइल विसल ब्लोअर्स को, सीईओज को लिया जाता है। तो इसी तरह से आकाश अंबानी जो है उसमें ओनली इंडियन शामिल हुए हैं।
तो ये थे हमारे पास अवार्ड्स जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे September महीने के। आ, लगता है मुझे आपको पसंद आया होगा वीडियो। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप हमें हर प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है, और टेलीग्राम का ज्वाइनिंग लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, अपना ध्यान रखें। Thank you guys, take care, bye bye.